क्लास एट मैं NCRT CBS 9.5 का question no. 4 का 6 no. में आ गया है क्या है a b plus b c का whole square minus 2a square c तो इसको solve करते है a plus b ka whole square है ये a b plus b c का whole square मतलब a plus b का whole square का formula है तो पहले में लिख दिया by using a plus b का whole square square 2a square plus 2a square होगा क्या पहले का square ठीक है A B पहला है पहले का square into 2 into A B into B C ओके 2 A B और B C और प्लस B C का square ठीक है ये हमने एक अलग bracket में रख दिया ये part अलग है वीचे में मैनस का sign है और ये part अलग है ठीक है ये छोटा सा part है 2 A square C अब इसको solve कीजिए इकोल टू क्या हो जाएगा AB into AB यानि A square B square प्लस इसका क्या हो जाएगा 2 A सिर्फ AA की है A लिख दिया B दो B है तो B square हो गया B into B square और C अकेला है अब ये क्या होगा B square C square माइनस 2 A B square C चाहे तो आप इसको bracket में भी कर सकते है ठीक है ताकि प्लस माइनस का कोई problem ना है A square B square अभी bracket हटाएते है 2 A B square C प्लस B square C square ठीक है माइनस 2 A B square C इक्वाल टू क्या होगा अब ब्रेकेट हटा दीजे अब A square B square प्लस 2 A B square C प्लस B square C square ठीक है अब माइनस के बाद जो है वो सिर्फ एक नंबर ही है तो डेक्ट इसको मैंने लिख दिया 2 A B square C ठीक है 2 A square B 2 A B square C ये भी है ये प्लस में ये मैनस में है ठीक है प्लस B square C square ठीक है यहां भी 2 है यहां भी 2 है यहां भी A B square C है यहां भी A B square C है तो दोनों cancel हो गया value कितना हो गया A square B square प्लस B square C square ठीक है यह हो गया answer